नहीं जनाब, इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे कि स्टैंडर्ड Scaling जो है वो किस तरीके से की जाती है और हमारा उसका मेथड कैसे काम करता है। Within few lines of code आपको सारी समझ आ जाएगी कि स्टैंडर्ड Scaling क्या होती है। मैंने पिछले लेक्चर में बताया माइनस थ्री से प्लस थ्री के अंदर data को लेके आना है। तो let's see standard Scaling किस तरीके से की जाती है। मैं स्क्रीन शो करता हूँ। यहाँ पे मैं डायरेक्टली आपको, सॉरी, यहाँ पे Machine Learning के अंदर ही हम एक नई नोटबुक बनाते हैं, underscore scaling dot I P Y N B, ठीक है। सो इसी के अंदर हम सारी Scaling की टाइप ले आएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं लिखता हूँ hashtag one dot standard scaling. और जब भी आप नोटबुक बनाएं, मैं आपको एक टिप दे देता हूँ, आप अपना गिटहब कोपायलट अगर आपके पास नहीं है तो आप क्या करें, सेकंड आप ये कर सकते हैं, कोडियम की एक्सटेंशन जो है वो कर सकते हैं, जो मैंने स्टार्ट में बताई थी, कोड आई यू एम. ये दोनों सेम तरीके से काम करती हैं और आपके पास पूरे का पूरा कोड जो है वो आपको सजेशन में दे देती हैं। सो अगर आपके पास गिटहब कोपायलट नहीं है, so don't need to worry about these things. आप सिंपली क्या कर सकते हैं, कोडियम की जो एक्सटेंशन है उसे इंस्टॉल कर लें। मैं यहाँ पे यही लिखता हूँ, अगर स्टैंडर्ड Scaling is, तो आप देखेंगे कि ये यहाँ पे सोचना स्टार्ट कर देता है और ये सेंटेंस को पूरा कर देगा सिंपली, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इसको नोटबुक को थोड़ा सा अच्छा चमका लूंगा। Standard scaling is a method of scaling the, the data such that the distribution of the data is centered around zero, ठीक है। With a standard deviation of one, this is done by subtracting the mean of the data from each data point and then dividing by the standard deviation of this. This is very common method of scaling the data and used in many machine learning algorithm. मैं यहाँ पे लिखता हूँ the formula is as follows. आप देखिएगा ये मुझे फार्मूला भी उसका लिख के दिखाएगा। अगर ये काम सही तरीके से करेगा तो फार्मूला आ जाएगा, otherwise we have to find the formula. Sometimes ये काम नहीं भी करता, थोड़ा सा वो क्या उसे बोलते हैं, ख़राबी पैदा करता है। सो हमारे पास इसका अल्टरनेट मेथड क्या होता है, मैं यहाँ पे चैट भी मेरे पास है गिटहब कोपायलट की, तो यहाँ पे लिखता हूँ show me the formula of standard scaling. इसको हम standardization भी बोलते हैं by the way. So let's see, जब तक ये मुझे फार्मूला दिखाता है तो तब तक हम आपको इसकी एग्जाम्पल से आशना करवाता हूँ मैं कि एग्जाम्पल इसकी किस तरीके से काम करती है। ये इसका फार्मूला है जी, ये मैंने यहाँ पे इस तरीके से मैं इसे ऐड कर देता हूँ एक्स करके, यहाँ पे इसे ऐड कर दिया। बाय the way ये जो फार्मूला है ये आपको जाना पहचाना लग रहा होगा। ये बेसिकली जी स्कोर का फार्मूला होता है। Standard scaling also known as Z score normalization इसे बोलते हैं। तो अक्सर औकात जब आप स्टैंडर्ड Scaling कर रहे होते हैं तो माइनस थ्री से प्लस थ्री क्यों आप जाते हैं, अब शायद आपको थोड़ा सा अंदाज़ा हो गया हो, क्योंकि कल वाले लेक्चर के अंदर जब हम जी स्कोर मेथड के थ्रू आउटलायर्स वगैरह रिमूव करने का देख रहे थे तो हमारे पास कुछ इस तरीके से डेफिनेशन आ रही थी। माइनस थ्री ये वाला मेथड, प्लस थ्री ये, इसके अंदर अंदर सारा डेटा लेके आना, यानी कि ओरिजिनली हम वैल्यूज ही ये वाली रख लेते हैं बेस्ड ऑन द वेरिएंस, ठीक है। सो दिस इज हाउ आपको जी स्कोर नॉर्मलाइजेशन का पता चल जाएगा। बट इसको हम लगा के देखते हैं तब आपको और भी क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल यहाँ पे ये है कि इंपोर्ट लाइब्रेरीज, यहाँ पे इंपोर्ट करते हैं लाइब्रेरीज को। इंपोर्ट करने में सबसे पहली जो लाइब्रेरी है import pandas as pandas as P D, और जारी बात है कर्नल साहब पहले सेलेक्ट करने हैं। देन दूसरा है from S K learn dot pre processing, और इंपोर्ट करेंगे हम स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड स्केलर, ठीक है। ये इसके फंक्शन हमने इंपोर्ट कर लिया साइकिट लर्न से, ये हमने लाइब्रेरी इंपोर्ट कर ली, ये फंक्शन आ गया हमारे पास स्टैंडर्ड स्केलर का। अब हमने डेटा सेट कोई भी बनाना है, मैं यहाँ पे कोई भी एक डेटा सेट ले लेता हूँ, से for example make an example data set. Data set example data set बनाने के लिए मैं डी एफ कर देता हूँ इज इक्वल टू, और यहाँ पे मैं एक बेसिकली मैं की और वैल्यूज़ की बेस पे डेटा बनाता हूँ। सो हम यहाँ पे रख लेते हैं, से फॉर एग्जांपल मीनिंगफुल डेटा बनाते हैं। एज, एज की वैल्यू है जी हमारे पास पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, ठीक है, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस। फिर आपके पास आ जाते हैं जनाब हाइट, इसकी वैल्यूज़ है जी आपके पास एक सौ पैंसठ, एक सौ सत्तर, सॉरी फॉर दैट, एक सौ पैंसठ कॉमा एक सौ सत्तर कॉमा एक सौ पचहत्तर कॉमा एक सौ अस्सी कॉमा एक सौ पचासी। ये मैंने जनाब हाइट और साथ में वेट भी कर लेते हैं, ये मैंने वेट कर लिया। अब आप गौर करें यहाँ पे ये रेड रेड कलर आ रहा है, दिस इज शोइंग के कॉमा मिसिंग है, ठीक है। So that's why it was happening. मैं इसको अब डेटा को कन्वर्ट करता हूँ, convert this data to pandas data frame. उसके लिए हम क्या करते हैं, D F is equal to P D dot data frame, और इसके अंदर हम डी एफ को लिख देंगे सिंपली। तो ये मेरे पास डी एफ डॉट हेड इस तरीके से डेटा बन गया। ये जी हमारा डेटा है। अगर आप गौर करें आपके पास इस तरीके से ये डेटा आ गया जो मैंने अभी बनाया। पच्चीस से पैंतालीस आपकी एज है, हाइट है और वेट है। अब आप अगर गौर करें ये डेटा कितना ही बड़ा डेटा है, ठीक है। अब हम इसको करते हैं स्टैंडर्ड स्केलर के बेस पे स्केल। किसी भी एक कॉलम को हम करेंगे and then we will see कि डेटा कैसा नजर आता है। सबसे पहले आपने स्टेप में करना है इंपोर्ट द स्केलर, स्केलर इंपोर्ट करने के लिए आपने स्केलर कह देना इसे, ताकि आप बाद में भी जब यूज़ करें तो आपको याद रहे। Scaler is equal to standard scaler, simply ये आपने बुला लिया, राइट। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब आपने क्या करना है, अब आपने जिस डेटा के ऊपर स्केल करना है तो उसको आपने बुलाना है, तो उसके ऊपर आपने fit the scaler on data. कैसे आप फिट करेंगे, आप डेटा को नाम देंगे, कोई भी स्केल डॉट फिट आप कर सकते हैं या you can do anything. तो मैं यहाँ पे अगर इसको नाम दे देता हूँ, let's see scaled, scaled underscore D F is equal to, अब मैंने क्या करना है, ये वाला स्केलर बुलाना है, यहाँ पे लिखता हूँ स्केलर डॉट, मैंने इसको फिट भी करना है, यानी कि डेटा के ऊपर फिट करना है और डेटा को ट्रांसफॉर्म करना है। मीन्स टू से कि पहले मैंने कहा स्टैंडर्ड स्केलर भाई बात सुनो, बात सुनो यार काम है। वो कहता है जी अमार साहब। मैंने कहा और सुनाओ ठीक ठाक, उससे बातें शातें की। फिर मैंने कहा यार एक काम है, कहता बताओ बताओ क्या काम है। मैंने कहा मेरे पास ये वाला डेटा है। कहता अच्छा। फिर वो कहता करना क्या है। मैंने कहा यार इस डेटा को लो। कहता ठीक है, और उसको मैंने कहा स्केल डी एफ में करो। वो कहता ठीक है स्केल डी एफ। वो कहता है कि यार मैं ही करना है ना, तुमने नहीं ना करना। मैं, मैंने कहा नहीं। कहता पीछे हट जाओ। मैं पीछे हो गया। कहता स्केलर, यानी कि ये जो स्केलर है, कहता ये मैंने ही करना है, तो ये मेरी ड्यूटी है, स्केलर डॉट। वो कहता है फिट करना है इसको। फिट किसको करना है कि जो उसके पास नॉलेज है उसको फिट करना है और डेटा को ट्रांसफॉर्म करना है, ठीक है। तो बेसिकली वो डेटा को फिट करके उसको ट्रांसफॉर्म कर रहा है। इसको अदर, अदर वर्ड्स में आप समझ सकते हैं कि अपने नॉलेज की बेस पे उसने डेटा में जो कैलकुलेशंस करनी थी जी स्कोर की बेस पे वो की और फिर डेटा को ट्रांसफॉर्म कर दिया, ठीक है। अक्सर औकात ये फिट ट्रांसफॉर्म की बजाय आप सिंपली फिट पहले भी लगा सकते हैं और ट्रांसफॉर्म भी बाद में लगा सकते हैं, बट यूजुअली आप दोनों को इकट्ठा यूज़ करते हैं। ये आपने डी एफ पे लगाया, नाउ वी विल सी हमारे पास स्केल डेटा कैसा नज़र आता है। Scaled D F dot head अगर करें then it will look like, let me see, numpy array has no object head, no issue. मैं यहाँ पे इसको स्केल डी एफ को इस तरीके से शो कर देता हूँ। So now you can see कि आपका data minus one point four one, minus zero point seven zero और इस तरीके से आपके पास शो हो रहा है, ठीक है। यानी कि जो आपका डेटा यहाँ पे आपने दिखाया था 25, 30, 35, 40, 45, इसने क्या किया, सेंटर को ज़ीरो कर दिया, उसकी लेफ्ट साइड पे जितना वो जा सका लेफ्ट पे गया, राइट पे जितना जा सका राइट पे गया। अगर आप गौर करें तो ये एक अरे बन गई है। ज़ीरो का मतलब है कि ये वाली वैल्यू 35, ठीक है, 40 को इसने कर दिया 0.7, 45 को कर दिया 1.41, ठीक है। अगर और भी ऊपर जाते जाएंगे ये 3-4 तक भी ले जाएगा वैल्यू। इसी तरीके से वो नेगेटिव में गया, ये देखें, ठीक है, मतलब 35 से 0 की तरफ कितनी वैल्यू थी, यानी कि सेंटर सारी वैल्यू को इसने कर दिया 0 0 0, किसको किया 0 0 0, इसने किया 35, 175 और 65 को। बाकी डेटा माइनस थ्री और प्लस थ्री की रेंज में ले आया। ऑब्वियसली अगर डेटा का डिफरेंस ज़्यादा होगा तो ये माइनस थ्री तक जाएगी, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी, और माइनस थ्री तक तब जाती है जब बहुत बड़ा डेटा का डिफरेंस हो। सो ये आपके पास डेटा स्केल हो के आ गया। And this is how you can actually have an have a data जो आपका स्केल्ड डेटा है, ठीक है। एंड, uh, अब, अब ये स्केल डेटा क्या करता है, अब अगर आप देखें मैं इसी स्केल डेटा को आपके सामने डेटा फ्रेम में कन्वर्ट करता हूँ। Convert this data into a pandas data frame. कैसे करेंगे हम? सिंपली हम स्केल डी एफ को P D dot data frame और उसको स्केल डी एफ के अंदर कर देंगे। कॉलम्स जो हमने लेने हैं डॉट कॉलम्स जो हम लेंगे यहाँ पे कॉलम्स, इसके जो कॉलम है बेसिकली उसको नाम भी आप दे सकते हैं, या मैं कहता हूँ डी एफ के जो कॉलम नेम्स है ना वही वाले दे दो सिंपली, ठीक है। और यहाँ से मैं इसे बंद कर देता हूँ, scaled D F dot head. Hopefully अब इसका हेड चलेगा। एंड here you go. समझ आ गई बात की? ये आपका पहला डेटा, ये आपका बाद वाला डेटा है एज हाइट वेट, और ये अनस्केल्ड, uh, स्केल्ड डेटा जो है, ये अगर आप देखें तो ये आपका बेसिकली क्या है, ओरिजिनल डेटा है। तो आपकी ज़्यादा बड़ी वाली वैल्यू एक स्केल्ड डेटा में कन्वर्ट हो गई है, ठीक है। अब अगर आप गौर करें, आपके पास डेटा जो है वो नॉर्मली एक किस्म का डिस्ट्रीब्यूटेड था ये, तो it was easier to transform this data. Sometimes आपका डेटा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं होता। अब अगली चीज़ ये है कि ये तो हो गया स्टैंडर्ड स्केलर। अब इसके अलावा जो दूसरे स्केलर्स हैं वो कैसे यूज़ करने हैं, मैं आपको within few lines of code ही बताने वाला हूँ कि किस तरीके से बाकी स्केलिंग मेथड, अ, जो है वो आपने यूज़ करने हैं।